कि बिस्मिल्ला इहराम रहें असलाम ओलेक्विर्स तो आप सब कैसे हैं अमीदा ठीक ठाक होंगे तो आज की वीडियो करते हैं शुरू आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपका कनॉला इस स्टेज पर है तो आप अपने कनॉले को क्या इस्तेमाल करें आज 13 ज याइना श्लिवाइन सबस्क्राइब किया हुआ है उनको पता होगा यह कानॉले को पानी महीं लगाया था हमने कनॉले को चस्त दो सप्रे एं करवाई है जिस से यहां तक पॐँचाय तो तो अभी कल रात गो बारिश होई ती तो आज हम अपने कनोला को अभी बारिश ओर आनी है तो हमने सुचे हम अपने कनोला को खाश जो है वो डाल दें तो अभी अब हम यह यह 1 बोरी 5-8 म्ली एक अधर के साब से यूरिय रही है। यूरिया कोई सी अब ने संक्राप कंपनी के लिए है जो कि नहायत बहतरीन कंपनी इसके प्रोड़क्ट बहुत ही मफीद है हम टोटल एटुजएट संक्राप के प्रोड़क्ट इस्तेमाल करते हैं अब यह इस्तेमाल करें इंशालला आपको पूरा रिजल्ट मिलेगा तो अभी हमने बोरी ज का लिए तो अभी हम इसको थोड़ा सा पानी लगाएंगे थोड़ा सा बिल्कुल थोड़ा पानी लगाने क्योंकि यूरिया में नैट्रोजन होती है यह काफी जल्दी गिसल जाता है तो पानी हमने तक्रीबन इतना यह सारा इसमें मिक्स कर देना हमने उसके बाद हम सल्फर कोलते हैं सल्फर हमने उपन कर लिया है पानी आप देख लें बिल्कुल थोड़ा सा पानी लगाना है अगर ज्यादा पानी लगाएंगे तो साथ में नेट्रोफास है वो जल्दी जो ख अबर खा जो है वो नहीं जाती तो यह सलफर अब हम पूरी ऊपर प्ला देंगे अब हम पहले इसको थोड़ा सा मिक्स कर लें उसके बाद इसमें हम नाइट्रोफास जो है वो एड़ कर देते हैं अधी बोरी फी एकड के हिसाब से देखें थोड़ा थोड़ा जो है ना पानी लगाया था बिल्कुल काम तो अभी तो नहीं साथ में जो है वो टैच हो रहा अभी जब उपर से नेट्रोफास हम एड़ करेंगे तो यह जल्दी जो है वो जुड़ना शुरू हो जाएगा अधी बोरी हमने एड़ कर दी नेट्र करेंगे वाल से ले अलाव सारी तुम्हीं आपने करम गरम विस्तर के अंदर के लिए अल्लाव में आपने करम विस्तरा में जड़िये